अगर आप सपनी में कोई व्यक्ति तीर्थ यात्रा देखता है तो यह सपना बेहस होता है तीर्थ यात्रा का सपना आप पर होने वाली भगवान की किर्पा की ओर पिसारा करता है कहते हैं कि तीर्थ यात्रा में जिन जिन देवी देवताओं का इस्थान दिखाई देता है उस देवी देवताओं की किरपा आप पर वरस्ती है मतलब कि आप जब आप अपनी में अमर्ना धाम की आता देखती हैं तो आपको आने वाले कुछ दिनों में कोई सुबसमाचा मिल सकता है आपके प्रगति के रास्ते खुल सकती हैं सिमंदिर के दर्सन का सपना मन की सांती के लिए एक संदेश है इस सपनी में रिस्ती से जुड़ा हुआ भी एक खास संदेश आपके लिए छुपा हुआ है जो कि पताता है किसी रिस्ती में पहला कदम आपको खुटाना होगा आपको आगे आकर बोलना होगा यह सपना दोस्ती की करम जोसी का संकीत करता है जीवन और आप जिस दिसान में दुकशा रही है उस पर आपका द्रस्ती कों सखारत्मक है आपकी सपने में यात्रा आपकी द्रण जिच्चे ततर्ण दिखाता है अहीं है exiting में और टेते आप उस समस्या की सच्चाई उजागर करने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है जो आपको परिसान कर रही है यह सपना बताता है कि आपको आने वाले समय में अपने आपको काफी एनर्जेटिक तथा खुस्नुमा महसूस करेंगे आपको अपने अंदर से एक अत्यंत साहनती महसूस होगी आपको अपने लिए खड़े होने और अपनी आवाज बुलंद करने की जरूवत है आने वाला समय आपके लिए बेहदियत्चा होने वाला है जहां यह दिखाता है कि आप अपने मन को नियुनतित करने में सक्चम साथी मेंटली स्ट्रोंग की पावर को भी इसारा करता है इस सपनी में अमनात की यात्रा करना इस और इसारा करता है कि आपको यह स्विकार करना होगा कि आपका अंत्रग्यान आपको क्या बताने की गोसिस कर रहा है दर्सन और सिफ और मंदिर के दर्सन सिफ का सपना देख है इसलिए ये सपना आपको इस और संकेत करता है कि आपको असिंस्ट होने की जरूत नहीं है आपको अपनी महनस से लाव प्राप्ट होगा आप अन्ततह अपनी योग करीमा और उसके पढ़ नाम प्राप्ट करेंगे आप अपनी मंजिल में सही दिसमे गदर उठा रही हैं आपस्पना आपके दिन की प्रती सकारात मक्द जेस्टि पोर्ण का सन्फी है दोस्तों जब आप सपने में अमनात की यात्रा को देखती है तो यह सपना बताता है कि भोले नात आपसे बहुत प्रसन है तता आपको फून की किरपा का आसी बात प्राप्त हुआ है आप उनकी प्रिया भकते हैं यह सपना बहुत ही कब लोगों को आता है ऐसा सपना आने पर निच्चे ही आप भागिसाली है तता भोले नात की असीम किरपा आपको प पूरा करे, ओम जैसाहिराम